हेलो फ्रेंड्स, एक बार हम फिर हाजिर हैं। मैं संदीप परमार अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी मार्केट की बात करें तो बिटकॉइन अभी 56,924 डॉलर पर चल रहा है और एक अच्छी रिकवरी बिटकॉइन में कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है। पूरे मार्केट की बात करूं तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत रिकवरी और काफ़ी ऐसे कॉइन्स हैं जिनमें एक अच्छा मोमेंटम स्टार्ट हो गया है। तो आज हम ऐसे दो कॉइन्स के बारे में बात करेंगे जिनमें बहुत शानदार तेजी देखने को मिल रही है। रिकवरी की बात करें तो बहुत अच्छी रिकवरी हो चुकी है और कुछ ऐसी न्यूज जिनका डायरेक्ट असर इन कॉइन्स पर देखने को मिलेगा और इन कॉइन्स में आने वाले समय में एक बहुत शानदार तेजी देखने को मिलेगी। अगर आप इन कॉइन्स के बारे में पूरा सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Shibainu की। आप सभी जानते हैं कि Kraken world leading trading platform है और आज 30 नवंबर को कारकेन के प्लेटफॉर्म पे Shibainu की लिस्टिंग हो जाती है, जिसके लिए बाद Shibainu के प्राइस में बहुत बड़ी तेजी देखने को मिलेगी और Shibainu के प्राइस में कहीं ना कहीं वो तेजी बरकरार हो चुकी है। और आने वाले समय में अगर हम Shibainu के प्राइस की बात करें तो Shibainu अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने के बाद बहुत ऊपर जाने वाला है और एक बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ Shibainu के लिए कि Shibainu कॉइन की लिस्टिंग कारकेन पे होना एक बहुत बड़ी बात है और यहाँ से प्राइस में एक बूम देखने को मिले। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि Shibainu के प्राइस में point double zero three seven के बाद point double zero four zero का हाई लगता है, यानी पॉइंट डबल जीरो थ्री के बाद पॉइंट डबल जीरो फोर का हाई लगता है, क्योंकि ये सब इसलिए हो रहा है कि Shibainu कॉइन की लिस्टिंग कारकेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे हो चुकी है आज 30 नवंबर के दिन। और एक बहुत बड़ी बात है Shibainu होल्डर्स के लिए, क्योंकि ये न्यूज़ बहुत दिनों पहले निकल के आ रही थी कि Shibainu की लिस्टिंग अगर कारकेन पे होती है तो एक बहुत बड़ा बूम देखने को मिलेगा। साथ ही साथ Shibainu पहला ऐसा मीम कॉइन बन गया जिसके पास वन मिलियन होल्डर्स हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, Shibainu होल्डर्स की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और अभी ये होल्डर्स वन मिलियन हो चुके हैं। प्राइस टारगेट की बात करें तो Shibainu अपने all time high point double zero nine को कभी भी ब्रेक कर सकता है और एक बहुत शानदार तेजी देखने को मिलेगी। और अगर उसे ब्रेक करता है तो कहीं ना कहीं Shibainu यहाँ से पॉइंट जीरो वन के आसपास भी ट्रेड करता हुआ दिखेगा और वो समय बहुत ही जल्द आने वाला है जब Shibainu के पॉइंट के बाद जितने भी जीरो है वो सभी यहाँ पर गायब हो जाएंगे। पॉइंट वन के आसपास Shibainu आपको ट्रेड करता हुआ दिखेगा। तो अभी तक आपने Shibainu में अगर नहीं इन्वेस्ट किया है तो आप अपने पोर्टफोलियो का पाँच से दस परसेंट Shibainu में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से ये कॉइन बहुत ऊपर जाने वाला है। अगर मैं दूसरे कॉइन के बारे में बात करूं तो वो मेरा Dogecoin होगा। जी हाँ दोस्तों, Dogecoin का अगर आज के लो का मैं बात करूं तो सोलह रुपये बीस पैसे आज इसका लो था। हाई की बात करूं तो सत्रह रुपये तेईस पैसे का इसने हाई मारा। बाइंग और सेल आप देख सकते हैं, ह्यूज अमाउंट में बाइंग हो रही है और बहुत अच्छे प्राइस पर अभी ये ट्रेड कर रहा है। और पिछले कुछ समय में बहुत सारी न्यूज़ निकल के आ रही हैं डोज कॉइन को लेकर कि डोज कॉइन के सिस्टम में काफ़ी सुधार किया जा रहा है। बहुत सारे ऐसे चेंजेस हैं जो डोज कॉइन की पॉलिसी में की जा रही हैं या फिर इसके सिस्टम को लेकर की जा रही हैं। तो आने वाले समय में अगर डोज कॉइन की मैं प्राइस की बात करूं तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि डोज कॉइन आपको यहाँ से 25 से 30 रुपए के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखेगा। और अगर बहुत सारा अच्छा बाइंग और कुछ और पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आती हैं तो डोज कॉइन फिर से अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करेगा और एक डॉलर के आसपास आपको ट्रेड करता हुआ दिखेगा। इस बार डोज कॉइन से जितने भी इन्वेस्टर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा उम्मीद है, क्योंकि कुछ महीनों से डोज कॉइन के अंदर बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं है, ना के बराबर मूवमेंट हो रहा है और कोई खास पॉजिटिव न्यूज़ भी निकल के नहीं आ रही है। लेकिन जिस तरीके से एलोन मस्क ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि डोज कॉइन में कुछ बदलाव किए जा रहे हैं इसके ट्रांजैक्शन को लेकर, इसकी ट्रांजैक्शन फीस को लेकर, तो उन सभी से एक पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है और कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव सेंटीमेंट बनना है कि डोज कॉइन के प्राइस में आने वाले कुछ महीनों में आपको एक बहुत शानदार तेज़ी देखने को मिलेगी। और इस बार डोज कॉइन अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने के बाद एक नया ऑल टाइम हाई बनाता हुआ दिखेगा। तो फ्रेंड्स, आज हमने इस वीडियो में दो कॉइन्स की बात करी, Shibainu कॉइन और डोज कॉइन। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं तो सोच समझ कर इन्वेस्ट करें और अपने सलाहकार से सलाह लेकर इन्वेस्ट करें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा प्यार देने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you.